हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 7 अगस्त 2021 के daily PIB analysis के साथ। तो आज के इस वीडियो के साथ हमारी पीआईबी की सारी पेंडिंग वीडियोस खत्म हो गई हैं। अब वापस हम लोग रूटीन पे आ गए हैं, यानी 9 अगस्त की सिर्फ पीआईबी पेंडिंग है जो कि आज की डेट है। चलिए आज का पहला आर्टिकल देखते हैं। उससे पहले ये वो आर्टिकल्स हैं जिनको हमने 9 अगस्त के Current Affairs में कवर किया है, आप चाहें तो वहाँ से इसको कवर अप कर सकते हैं। पीआईबी का पहला आर्टिकल है national innovation on climate resilient agriculture. देखिए क्लाइमेट चेंज हो रहा है, उसका एग्रीकल्चर पर इम्पैक्ट कम हो, इसके लिए कोई इनोवेशन, कोई कुछ कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसके लिए एक आर्टिकल छपा है पीआईबी में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा 2011 में, कब? 2011 में national innovations in climate resilient agriculture launch किया गया था। ये जो निकरा प्रोजेक्ट है, ये एक नेटवर्क प्रोजेक्ट है निकरा, इसको आईसीईआर द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है। देखिए निकरा प्रोजेक्ट का मेन पर्पज ये है कि ऐसी फील्ड में स्ट्रेटेजिक रिसर्च किया जाए ताकि एग्रीकल्चर पर क्लाइमेटिक जो चेंज हो रहा है उसका इम्पैक्ट कम पड़े। तो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर की फील्ड में यानी कि एग्रीकल्चर के क्षेत्र में क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट कम हो, इससे, इसके लिए कई सारे रिसर्च किए जाएं। इसके लिए निकरा प्रोजेक्ट 2011 में लॉन्च किया था। निकरा प्रोजेक्ट के अंदर मेन जो थ्रस्ट एरियाज हैं, पहला तो मोस्ट वल्नरेबल डिस्ट्रिक्ट या फिर रीजन को जो है आइडेंटिफाई करना, उसके हिसाब से क्रॉप वैरायटीज को डेवलप करना और एडेप्टेशन एंड मिटिगेशन की प्रैक्टिसेस को मैनेज करना। ये निकरा प्रोजेक्ट का फर्स्ट टू हो गया थ्रस्ट एरिया। लास्ट एरिया है क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट क्या पड़ सकता है लाइव स्टॉक पर, फिशरीज पर, पोल्ट्री पर, ये सब कुछ देना और उस देखना और उसी हिसाब से स्ट्रेटेजीज को अडाप्ट करना। सपोज करिए केरल में, केरल में जो कोस्टल इलाके हैं, क्लाइमेट चेंज बढ़ेगा तो आपका समुद्र का जल स्तर बढ़ेगा, तो कोस्टल इलाके डूब सकते हैं केरल के, आंध्र प्रदेश के, इस तरीके के। तो वहाँ पर मरीन फिशरीज पर यानी फिशरीज सेक्टर पर कुछ इंपैक्ट पड़ जाएगा। तो निकरा प्रोजेक्ट के तहत यानी national innovations on climate resilient agriculture, उन एरियाज पर फोकस किया जाएगा। तो ये तीन थ्रस्ट एरियाज हैं, आप एक बार पढ़ लीजिएगा। अभी तक निकरा प्रोजेक्ट के तहत ही आईसीएआर द्वारा 7 क्लाइमेट रेजिलिएंट वेराइटीज को डेवलप किया जा चुका है। मुझे उस धान की वैरायटी का नाम नहीं याद आ रहा है जो वेस्ट बंगाल के यानी नॉर्थ ईस्ट रीजन के फ्लड एरियाज में उगाया जाता है। क्यों? क्योंकि क्लाइमेट रेजिलिएंट वो धान की वैरायटी है। तो इस तरह की 7 क्लाइमेट रेजिलिएंट वैरायटी जो है डेवलप की जा चुकी हैं। इंडिया के अभी 650 डिस्ट्रिक्ट्स में निकरा प्रोजेक्ट के तहत स्ट्रेटेजिक रिसर्च को बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट कम हो एग्रीकल्चर पर। देखिए पिछले 9 वर्षों में, क्योंकि निकरा प्रोजेक्ट 2011 में लॉन्च किया था, तो 9 वर्षों में निकरा प्रोजेक्ट के तहत 16,958 ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च किए जा चुके हैं। और ये ट्रे-, ट्रेनिंग प्रोग्राम इसीलिए लॉन्च किए गए हैं ताकि क्लाइमेट चेंज और उसके इम्पैक्ट के विषय में लोगों को पूरे देश में अवेयर किया जा सके। इसमें क्या हो रहा है, देखिए निकरा प्रोजेक्ट के तहत जो 121 निकरा विलेजेस हैं वहां पर कस्टम हायरिंग सेंटर स्थापित किए गए हैं। कस्टम हायरिंग सेंटर क्यों स्थापित किए गए हैं? ताकि जो फार्म इंप्लीमेंट हो रहे हैं, मतलब कि देखिए जो फार्म ऑपरेशंस हैं वो टाइमली इंप्लीमेंट हो रहे हैं कि नहीं, इसके लिए आपके कस्टम हायरिंग सेंटर्स स्थापित किए गए हैं। 2011 में निकरा प्रोजेक्ट को आईसीएआर ने लॉन्च किया था। <clears throat> पर्पस क्या है? पर्पस है कि इंडिया की जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उस पर इंडिया की 50% पॉपुलेशन डिपेंडेंट है, और ऐसे में अगर एग्रीकल्चर अफेक्टेड होता है आपके क्लाइमेट चेंज से तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी इंडिया में। ऐसा कहा जाता है कि दो हज़ार उनतालीस तक, यानी एक रिसर्च किया हो गया कि दो हज़ार उनतालीस तक क्लाइमेट चेंज की वजह से जो प्रोडक्शन है वो फोर टू नाइन परसेंट घट जाएगा। इससे जीडीपी का जो एग्रीकल्चर में शेयर है 1.5% तक कम हो जाएगा। एग्रीकल्चर का जीडीपी में शेयर है वो 1.5% तक कम हो जाएगा। और अभी एग्रीकल्चर में एग्रीकल्चर का शेयर कितना है? 16% जीडीपी में। तो निकरा project climate resilient agricultural practices के लिए लॉन्च किया था 2011 में, आईसीएआर द्वारा रन किया जा रहा है, आपको ये याद रखना है। 121 निकरा विलेजेस को आइडेंटिफाई किया गया है और वहाँ पर कस्टम हायरिंग सेंटर स्थापित किए गए हैं ताकि जो आपके स्ट्रेटेजिक ऑपरेशंस हैं उनको टाइमली इंप्लीमेंट किया जा सके। नेक्स्ट आर्टिकल है हॉर्टिकल्चर क्लस्टर। इनको डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ कर रही है। देखिए हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम कुछ दिन पहले ही गुजरात में मेरे ख्याल से लॉन्च किया था प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। तो हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट के लिए इंडिया बहुत कुछ कर रहा है, आपको पता ही है। राजा जो मिर्च की वैरायटी है राजा, ये नागालैंड की वैरायटी है। फिर हॉर्टिकल्चर में ही आपके फल आते हैं सारे, वेजिटेबल्स आती हैं, तो ये सब कुछ हॉर्टिकल्चर में आता है। और आपको पता है एपिडा कितना एक्सपोर्ट कर रही है, तो ये सब कुछ government of India horticulture development के लिए कर रही है। लेकिन उसके अलावा कुछ किया गया है तो हाँ बिल्कुल किया गया है। Cluster development programme horticulture development के लिए लॉन्च किया गया है ताकि हम हॉर्टिकल्चर जो क्लस्टर सेक्टर है उसको ग्लोबली कॉम्पिटिटिव बना सकें। इंडिया में भी हॉर्टिकल्चर पर उतना फोकस नहीं किया जाता है, वीट, राइस, शुगर केन, इन पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। देखिए क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसका मेन पर्पस क्या था? मेन पर्पस था देखिए प्री प्रोडक्शन, यानी हॉर्टिकल्चर के प्री प्रोडक्शन से लेकर एक्सपोर्ट मार्केट तक हर चीज़ पर ध्यान देना, चाहे वो वैल्यू चेन हो, प्रोडक्शन हो, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट हो, वैल्यू एडिशन हो, लॉजिस्टिक के लिए मार्केटिंग हो, ब्रांडिंग हो, इन सब पर फोकस किया जाता है क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत, जो कि हॉर्टिकल्चर के लिए लॉन्च किया था। साथ ही साथ हॉर्टिकल्चर आपको पता ही है पेरिसेबल कमोडिटी है एक तरह से, तो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस बहुत हो जाते हैं, तो इनके लिए ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना ताकि पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को कम किया जा सके। उसके अलावा इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज को इंट्रोड्यूस करना ताकि जो फोकस्ड क्लस्टर क्रॉप्स हैं उन पर ही मेनली फोकस किया जा सके, ऐसी टेक्नोलॉजी को डेवलप करना। ठीक है, जर्दालू मैंगो हो गया, जर्दालू मैंगो, अब उसको ही आपको प्रमोट करना है तो उससे रिलेटेड टेक्नोलॉजीज को कैसे डेवलप किया जाए ताकि जर्दालू मैंगो को प्रमोट किया जा सके। शाही लीची है उसको प्रमोट करना है, वेजिटेबल्स है इनको प्रमोट करना है, तो उससे रिलेटेड इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज डेवलप की जाए। इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम लॉन्च किया था, जिसमें बारह क्लस्टर सेलेक्ट किए गए थे और उन बारह क्लस्टर में से अभी तक ग्यारह क्लस्टर में क्लस्टर डेवलपमेंट एजेंसी स्थापित की जा चुकी हैं मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर द्वारा। क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो कि हॉर्टिकल्चर के लिए लॉन्च किया था, बारह क्लस्टर सेलेक्ट किए गए थे, जिनमें से ग्यारह में क्लस्टर डेवलपमेंट एजेंसी स्थापित की जा चुकी है। देखिए इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस को जो नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं एग्रीकल्चर मिनिस्टर, उन्होंने horticulture cluster development programme launch कर दिया। Horticulture cluster development programme, cluster आपको पता ही है, एक बहुत बड़ा एरिया होता है, वहां पर जिस पर्पस के लिए वो बनता है उसी चीज को वहां पर लाया जाता है। सपोज करिए हॉर्टिकल्चर का क्लस्टर बन गया तो यहाँ पर जो वेयर हाउस होगा या फिर कोल्ड स्टोरेज होंगे वो हॉर्टिकल्चर सेक्टर से रिलेटेड ही बनेंगे, ताकि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और जो ऑर्नामेंटल हैं प्लांट्स जैसे फ्लोरिकल्चर में आते हैं वो सब कुछ वहाँ पर सिक्योर किया जा सके। तो हॉर्टिकल्चर में ये सब कुछ आता है, आपको पता ही होना चाहिए। नेशनल हॉर्टिकल्चर बेल्ट जो बोर्ड है वही क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम को इंप्लीमेंट कर रहा है। National horticulture board ministry of agriculture and farmer welfare के तहत आता है। अभी जो क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम है ये बारह हॉर्टिकल्चर क्लस्टर्स में रन किया जा रहा है, लेकिन टोटल तिरेपन क्लस्टर्स को सेलेक्ट किया गया है क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम हॉर्टिकल्चर के लिए। इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है हॉर्टिकल्चर का, फर्स्ट कौन है? चाइना है। देखिए वर्ल्ड में जो भी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का प्रोडक्शन होता है उसका बारह परसेंट इंडिया में होता है। दो हज़ार अठारह उन्नीस तक की बात की जाए तो देखिए दो हज़ार अठारह उन्नीस छोड़ दिए, अभी भी आंध्र प्रदेश ही टॉप पर है किसमें? फ्रूट्स के प्रोडक्शन में, और वेस्ट बंगाल टॉप पर है किसमें? वेजिटेबल्स के प्रोडक्शन में। तो वेस्ट बंगाल और आंध्र प्रदेश याद रखिएगा, जहां वेस्ट बंगाल वेजिटेबल्स और आंध्र प्रदेश फ्रूट्स के प्रोडक्शन में टॉप पे है। ये आप देख लीजिए क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो बारह लॉन्च किए गए हैं, जैसे ये कश्मीर में सेब के लिए, कश्मीर में, उसके अलावा ये आपका हिमाचल प्रदेश में लास्ट में जाके किन्नौर सेब के लिए, ये लखनऊ में देख लीजिए मैंगो, मलिहाबाद का जो मैंगो है, दशहरी आम वगैरह। हालांकि दशहरी आम को जीआई टैग कहाँ के लिए मिला है? वेस्ट बंगाल के लिए मिला है। और ये वेस्ट बंगाल की जयंतियाँ हैं, सॉरी वेस्ट जयंतियाँ हिल्स मेघालय की, और ये सब कुछ है। अब क्या पढ़ाया जाए इसमें, नासिक और सोलापुर, ये बारह आपके क्लस्टर जो हैं उनको सेलेक्ट किया गया है और ग्यारह में क्लस्टर डेवलपमेंट एजेंसी स्थापित की जा चुकी है हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए। मैं नेशनल हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट बोर्ड इसकी बात कर रहा था, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। नेक्स्ट आर्टिकल में कभी आएगा तो जरूर देखेंगे इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फार्म लेवल पर स्मॉल स्केल के फूड प्रोसेसिंग यूनिट सेटअप किए जाए ताकि खेतों में ही फूड प्रोसेसिंग स्टार्ट किया जा सके और जो पोस्ट हार्वेस्टेड लॉसेस होते हैं उनको कम किया जा सके। Ministry of food processing industries ये सेंट्रल सेक्टर की अम्ब्रेला स्कीम प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को इंप्लीमेंट कर रही है दो हज़ार सोलह सत्रह से। कल मैंने आपको पढ़ाया था मेगा फूड पार्क स्कीम दो हज़ार आठ नौ में लॉन्च हुई थी, बाद में दो हज़ार सोलह में प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना में मर्ज कर दी गई। इसमें क्या होता है, देखिए फिनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड किया जाता है अगर आप कुछ भी ऐसा काम कर रहे हैं जिसकी वजह से फूड प्रोसेसिंग सेक्टर को हेल्प मिल रही है। तो अभी तक दो सौ बानवे फूड प्रोसेसिंग यूनिट जो है अप्रूव किए जा चुके हैं फूड प्रोसेसिंग और प्रिजर्वेशन कैपेसिटीज को इन्हांस करने के लिए। इसमें से एक सौ चौबीस प्राइमरी फूड प्रोसेसिंग सेंटर्स हैं जिनमें ड्राई वेयर हाउस कैपेसिटी भी इतनी है, लेकिन ये आपसे नहीं पूछेंगे कि ड्राई वेयर हाउस कैपेसिटी कितनी है। तो ministry of food processing industries द्वारा प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना लॉन्च की जा रही है फूड प्रोसेसिंग सेक्टर की ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, जिसमें आपके ऑयल सीड, सीरियल्स, वेजिटेबल्स सब कुछ आता है, ठीक है। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना, इसमें सेवन टू एट कंपोनेंट है, ministry of food processing industry द्वारा इंप्लीमेंट की जा रही है। कल भी हमने पढ़ा था ये सेवन टू एट कंपोनेंट, जैसे mega food park, cold value chain और ऑपरेशन ग्रीन वगैरह, ये सब आपके प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का कहीं ना कहीं पार्ट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑपरेशन ग्रीन स्कीम लॉन्च की थी, जिसमें टोमेटो, ओनियन, पोटैटो के अलावा अलावा नहीं, पहले टॉप स्कीम लॉन्च की थी, टोमेटो, ओनियन, पोटैटो ही कवर किया जाता था, लेकिन टॉप को बनाकर अब बोल दिया ऑपरेशन ग्रीन। इसमें 22 पेरिसेबल कमोडिटीज को कवर किया जाता है। 2021-22 के बजट के दौरान इन्होंने बोला 22 पेरिसेबल कमोडिटीज को इसमें कवर किया जाएगा, जिसमें ये सारी आती हैं, लेकिन आपसे कौन पूछेगा। ऑपरेशन ग्रीन 2018-19 के बजट में ऑपरेशन ग्रीन लॉन्च किया, जो कि ऑपरेशन फ्लड की तर्ज पर था। ऑपरेशन ग्रीन के लिए 500 करोड़ रुपए एलोकेट किए गए। कितने? 500 करोड़ रुपए। ऑपरेशन ग्रीन स्पेसिफिकली फोकस करता था टोमेटो, ऑनियन, पोटैटो पर, पोटैटो पर, लेकिन 2021-22 के बजट के दौरान उसको कह दिया कि 22 जो कमोडिटीज हैं, खास करके पेरिसेबल कमोडिटीज, उनको ऑपरेशन ग्रीन में कवर किया जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। देखिए, मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल कौन है? पीयूष गोयल। उन्होंने कहा है कि अगले तीन वर्षों में हैंडलूम का प्रोडक्शन डबल करना है। अभी सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का होता है, अब इसको one twenty five thousand crore का करना है अगले तीन वर्षों में। साथ ही साथ जो हैंडलूम एक्सपोर्ट है इसको चार गुना करना है। अभी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड करोड़ का होता है, इसको दस हजार करोड़ का हैंडलूम एक्सपोर्ट करना है। तो टेक्सटाइल मिनिस्ट्री जो है स्मृति ईरानी जी से ले ली गई है और पीयूष गोयल अब टेक्सटाइल मिनिस्टर हो गए हैं। पीयूष गोयल जी ने क्या कहा है, आप पढ़ लीजिए यहाँ पे। सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का हैंडलूम प्रोडक्शन होता है, इसको अगले तीन वर्षों में one point two five lakh crore का करना है, यानी डबल हो गया, डबल से भी ज्यादा हो गया। वहीं जो हैंडलूम का एक्सपोर्ट होता है इसको चार गुना करना है। कितना? चार गुना का। अभी पच्चीस सौ करोड़ होता है, दस हजार करोड़ करना है अगले तीन वर्षों में। इस बार सेवेंथ अगस्त को, सात अगस्त को सातवां हैंडलूम डे मनाया गया। क्यों सातवां मनाया गया? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने दो हज़ार पंद्रह में सात अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे मनाने की शुरुआत की थी। National handloom day. Prime minister Modi ji ने कहा है कि सेवेंटी फिफ्थ ईयर के इंडिपेंडेंस के सेवेंटी फिफ्थ ईयर हो रहे हैं, तो इंडियन हैंडलूम प्रोडक्ट्स को पूरे देश में बाय किया जाए। इसके लिए माई हैंडलूम माई प्राइड ये कैंपेन लॉन्च कर दिया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। इसके अलावा my handloom my pride expo इसको ऑर्गेनाइज किया है दिल्ली हुनर हाट में। एक अगस्त से पंद्रह अगस्त तक ये my handloom my pride expo organise किया जाएगा नेशनल हैंडलूम डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन द्वारा। सेवेंथ नेशनल हैंडलूम डे है, याद रखिएगा। अच्छा, ये हैंडलूम डे सात अगस्त को शुरुआत क्यों हुई? क्योंकि नाइनटीन जीरो फाइव, उन्नीस सौ पाँच को स्वदेशी आंदोलन छिड़ गया था। देखिए, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन कर दिया। अब बंगाल विभाजन कर दिया उन्नीस सौ पाँच में, तो उसके विरोध में स्वदेशी अपनाओ मूवमेंट छिड़ गया। बाल गंगाधर तिलक जी की आइडियोलॉजी थी स्वदेशी को अपनाओ।
वो स्वदेशी अपनाओ मूवमेंट कब छिड़ा था? 1905 में। तो हम लोग जाके जागे कब? 110 साल बाद कि 7 अगस्त को क्यों ना हम लोग नेशनल हैंडलूम डे बनाने लगे, तो इसलिए हैंडलूम डे बनाते हैं। देखिए एग्रीकल्चर के बाद अगर कोई सेक्टर सबसे ज़्यादा रोजगार पैदा करता है हमारे देश में तो वो है कौन सा? हैंडलूम सेक्टर, टेक्सटाइल सेक्टर जिसको हम लोग कहते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक हैंडलूम मार्क स्कीम इसके लिए वेबसाइट लॉन्च की, माई हैंडलूम पोर्टल लॉन्च किया। हैंडलूम मार्क स्कीम 2006 में लॉन्च की थी। पर्पस क्या था? पर्पस था जो इंडियन हैंडलूम ब्रांड है उसको इंटरनेशनल मार्केट्स में फेमस करना, साथ ही साथ डोमेस्टिक मार्केट में भी। तो ये हैंडलूम मार्क स्कीम 2006 में इंडियन हैंडलूम को फेमस करने के लिए लॉन्च की थी। तो आपको नेशनल हैंडलूम डे समझ में आ गया क्यों मनाया जाता है, और हैंडलूम का प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट कितना करना है ये भी पता चल गया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, ये मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंस का इनको कार्यभार दे दिया गया है। इन्होंने बताया है पिछले 20 वर्षों में नहीं दो दशकों में जो लाइटनिंग है यानी बिजली गिरने की घटनाएं हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई हैं। देखिए इस स्लाइड में तो कुछ भी खास आर्टिकल नहीं, बस इतना याद रखिएगा। लोकसभा में डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने कहा है कि दामिनी मोबाइल ऐप है वो ये बताता है कि आसपास बिजली गिरने की घटनाएं कहाँ पे हो रही हैं या फिर बिजली चमकने की घटनाएं कहाँ हो रही हैं। ये बिजली चेतावनी दामिनी द्वारा जारी की जाती है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज का मोबाइल ऐप है। देखिए 20 किलोमीटर की रेंज में या फिर 40 किलोमीटर की रेडियस में आपको बिजली चमकने की चेतावनी दे देगा। जितेंद्र सिंह जी ने कहा है कि सबसे ज़्यादा बिजली चमकने की घटनाएं नॉर्थ ईस्ट और ईस्टर्न एरियाज में हुई हैं, पिछले 20 वर्षों में बढ़ी हैं। साथ ही साथ जो हमारा Indian Institute of Tropical Meteorology Pune है उसने क्या किया है, लाइटनिंग लोकेशन नेटवर्क इंस्टॉल किया है 83 प्लेसेस पर पूरे देश में। ये एक नेटवर्क है जो कि बताता है लाइटनिंग की घटनाएं सबसे ज़्यादा कहाँ पे हो रही हैं। तो ये देख लीजिए लगभग एक्यूरेसी के साथ ये जो हमारा नेटवर्क है ये लाइटनिंग लाइटनिंग की घटनाओं को प्रेडिक्ट करता है। आईआईटीएम पुणे ने ऐसा नेटवर्क बनाया है। ये आईआईटीएम पुणे का जो लाइटनिंग नेटवर्क है 500 मीटर की रेंज में अगर कहीं भी बिजली चमकी तो उसको बहुत बेहतरीन एक्यूरेसी के साथ कलेक्ट कर लेगा और प्रोवाइड करेगा उस देश में कहाँ भी बिजली गिर रही है। कुछ दिन बाद पहले याद होगा कौन सा, द्वारिका, द्वारिका ही है ना वो, द्वारिका के मंदिर में बिजली गिरी थी लेकिन कुछ हुआ नहीं था खास। अब बाकी ये तो इंपॉर्टेंट है नहीं कि तीन घंटे में, हर तीन घंटे में वार्निंग नेक्स्ट तीन घंटे के लिए जारी की जाती है, ना ही वन है वन थाउजेंड एट्टी फोर स्टेशन की बात की जा रही है। हाँ इतना याद रखिएगा, Indian Institute of Tropical Meteorology 1962 में स्थापना हुई थी, पुणे में ये हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट ये क्या है, लाइटनिंग यानी बिजली गिरने की वजह से सबसे ज़्यादा डेथ कहाँ हुई है, तो बिहार में हुई है, फिर यूपी में हुई है। तो बिहार में सबसे ज़्यादा डेथ हुई है जबकि पॉपुलेशन यूपी में ज़्यादा है। इसका मतलब क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड इश्यूज हैं। ये हम लोग Current Affairs में बेहतर ढंग से कवर कर चुके हैं। कितने लोग मरे हैं इवन हम लोग ये भी कर चुके हैं। आप यहाँ देख लीजिए, आप बिहार में 401 लोगों की मौतें हुई हैं।
एक अप्रैल 2020 से इकतीस मार्च 2021 तक। तो सबसे ज़्यादा बिजली गिरने से मौतें कहाँ हुई हैं? बिहार में। नेक्स्ट आर्टिकल है सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम 2021-22 में सीरीज फाइव के लिए प्राइस इशू कर दिया गया है आरबीआई द्वारा। आरबीआई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पर यह प्राइस जारी करता है। पाँच दिनों के लिए ये ओपन है, यानी जो इन्वेस्टर हैं वो सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। नौ अगस्त से तेरह अगस्त तक ये ओपन रहेंगे। आरबीआई ने गोल्ड बॉन्ड स्कीम 2021-22 के लिए ये प्राइस जारी किए हैं। इसमें एक ग्राम गोल्ड कीमत आरबीआई ने four thousand seven hundred ninety rupees रखी है, यानी four thousand seven hundred ninety rupees रखी है। फिफ्थ ट्रांच में ये याद रखिएगा, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के तहत जो प्राइस फिक्स हुआ है वो चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपये फिक्स हुआ है। इसमें आपको कोई फिजिकल गोल्ड नहीं मिलेगा, पेपर गोल्ड मिलेगा, डिजिटल गोल्ड मिलेगा, कोई स्टोरेज कॉस्ट आपसे नहीं ली जाएगी, कुछ भी नहीं लिया जाएगा। आपको सिर्फ ये पे करना है और बाद में जो भी आपको इंटरेस्ट बनता है उस पर टैक्स पे करना है। देखिए पिछले एक सप्ताह में जो गोल्ड का प्राइस है वो थाउजेंड रुपीज़ पर टेन ग्राम ड्रॉप कर चुका है। अभी आप गोल्ड बॉन्ड खरीदेंगे तो आपको four thousand seven hundred ninety rupees जो है फिक्स की गई है, लेकिन अगर ऑनलाइन तरीके से खरीदते हैं तो पचास रुपये आपको और सस्ता पड़ेगा। तो ये तो अच्छी बात होगी ना, यानी अगर ऑनलाइन आप गोल्ड बॉन्ड खरीदने जा रहे हैं पाँचवें ट्रांच में तो four thousand seven hundred forty rupees पड़ेगा। सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम दो हज़ार पंद्रह नवंबर में लॉन्च की थी। पर्पज़ क्या था? जो फिजिकल गोल्ड है उसकी डिमांड को कम करना, क्योंकि लोग क्या करते हैं, गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर गोल्ड का एक पेपर फॉर्मेट आपको दे दिया है जो कि गोल्ड के प्राइस से को रिलेट कर दिया है, तो फिर आप जायज़ है कि आप गोल्ड क्यों खरीदोगे, आप वही पेपर खरीद लोगे। आरबीआई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पर ये गोल्ड बॉन्ड जारी करता है और ये गोल्ड बॉन्ड जो होते हैं इनका प्राइस जो होता है लिंक कर दिया जाता है किससे, 24 कैरेट के गोल्ड प्राइस से। किसका? जो Mumbai based Indian bullion and jeweller association है उसके द्वारा जो गोल्ड प्राइस जारी किया जाता है उससे लिंक कर दिया जाता है इन गोल्ड बॉन्ड्स को। कौन कौन एलिजिबल है? Individual, Hindu undivided family trust, universities, charitable institution, सब लोग अवेलेबल मतलब कि एलिजिबल हैं। देखिए अपर लिमिट क्या है, जो इंडिविजुअल्स हैं, इंडिविजुअल इन्वेस्टर, तो फोर के जी तक का गोल्ड बॉन्ड परचेज कर सकते हैं। लेकिन अगर यही कोई ट्रस्ट है, कंपनी है, तो वो ट्वेंटी के जी तक का गोल्ड बॉन्ड एक फिनेंशियल ईयर में एक्सेस कर सकती है। तो आप देखिए four thousand unit gold bond एक ईयर में खरीदा जा सकता है कोई इंडिविजुअल पर्सन द्वारा। और मिनिमम क्या होगा, एक ग्राम तो आपको खरीदना ही पड़ेगा, यानी चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपये खर्च करने ही पड़ेंगे। अगर ऑनलाइन लिया तो चार हज़ार सात सौ चालीस रुपये फिफ्थ ट्रांच के हिसाब से। गोल्ड बॉन्ड स्कीम में अगर आप एक बार बॉन्ड परचेज कर लेते हैं तो मैच्योरिटी पीरियड एट ईयर रहेगा। एग्जिट ऑप्शन आपको फाइव ईयर पे मिलेगा। खास बात क्या है, जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस मिले बढ़ेगा वैसे वैसे आपके गोल्ड बॉन्ड का भी प्राइस बढ़ेगा और साथ ही साथ जितना आपने इन्वेस्ट किया है उस पर आपको two point five percent interest per annum के हिसाब से मिलेगा। हालांकि वो पेबल होगा सेमी एनुअली, छः महीने में आपको पे कर दिया जाएगा।
सपोज करिए आपने दस लाख के गोल्ड बॉन्ड लिए तो आपका पर एनम पच्चीस हज़ार इंटरेस्ट रेट बन रहा है, तो वो आपको साढ़े बारह हज़ार रुपये सेमी एनुअली पे कर दिया जाएगा। हालांकि गोल्ड बॉन्ड में मैंने अभी आपको बताया जो इंटरेस्ट बनता है वो टैक्सेबल होता है इनकम टैक्स एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन के तहत, तो वो मत भूलिएगा। ऐसा नहीं कि एक करोड़ का गोल्ड बॉन्ड खरीद लिया फिर ढाई परसेंट सोचे हम कि ढाई लाख रुपए हमारा मिल गया और उस पर इंटरेस्ट टैक्स नहीं देंगे, उस पर टैक्स पड़ेगा ढाई लाख पे, याद रखिएगा। बस इतने ही आर्टिकल थे, बहुत कम आर्टिकल बचे हैं पीआईबी के लिए, ढूंढना पड़ रहा है। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।